नमस्कार मित्रों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल स्वरा अनकेडमी क्लासेज पर जजा कि आप देख रहे हैं यह क्लास 9th की NCERT है और इसमें चेप्टर है यह निर्देशांक जामदी मैथमेटिक्स का और उसकी एक्सराइज है 3.1 हम यहाँ पर लेकर उपस् बुक को यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारे पास अविलेविल है निर्देशांक जेमटी का तो इसमें देखिए एक कॉंसेप्ट है कि कैसे हम कॉडिनेट लिखते हैं तो उन कॉडिनेट के बारे में बताया गया है तो उनको हम आप देखिए मैं आपको समझाते हू इसको हम कहते हैं X-axis यानि ये X-axis होती है या तो हम इसको X-axis भी कहते हैं ये इधर का जो होता है वर्टिकल जो होता है उसे हम Y-axis कहते हैं यानि Y-axis कहते हैं तो ये चीज़ हो गई यहाँ जो कहने का मतलब है जैसे देखिए जो खाने आपको दिख रहे हैं इस तरीके से इ की position बताने की बात कहीए जैसे ये point है ये position बताना है यहाँ पर तो यहाँ का गया कि ये पहुशने में यहाँ तक लगेगा और इधर से जाएंगे तो आपको ये लगेगा तो यह अगर आपको लिखना है इसके coordinate तो पहले आप x अक्ष का लिखेंगे फिर y अक्ष का लिखें तो ये 5 हो गया इसे तरीके से फिर इसके बाद क्या है ये आपका 5 चल गया अब आप ओपर की तरफ कितना चलेंगे आप देख लीजिए आप ओपर की तरफ यही हमारे coordinate जहां पर बनते हैं तो ये चीज़ आपकी समझ में आ गया होगा कि किस परकार हम इन चीजों को लिख जैसे आप माल लीजिए जैसे ये point है इसको आप दरसाना है तो देखिए यहाँ पर x के लिए हम कितना चल रहे हैं 4 चल रहे हैं और y के लिए कितना चल रहे हैं 1 ही चल रहे हैं तो 4,1 हो जाएगा आप यह समझे जैसे यहाँ पर mention की गई है आपकी book में तो ये इस परकार ह हम यहाँ पर समझते हैं देखे यहाँ जो चीज़ है यहाँ उन्होंने बताया की एक अनिविक्द को आप अपने अध्यन में जो जिस टेबल पर आप बैठके पढ़ाई कर रहे हैं मान लीजिए यह टेबल है आपकी इस टेबल पर आप पढ़ाई कर रहे हैं बैठके तो जगे पर तो उस लैंप की इस्तिते आप किस प्रकार बताएंगे तो ये चीज़ ने तो टेबिल का जो ओपर का हिस्सा होता है वो कुछ इस तरीके का होता है आप आप मान लीजिए कि ये पॉइंट जो है जिरू कमा जिरू है या इधर की तरफ एक्स हो गया इधर की तरफ वाई हो गया अब मान लीजिए कि कहीं यहां पर आपके पास लैंप रखी है तो आप कितना इस तरफ चलते हैं या एक्स की तरफ और कितना आप वाई की तरफ चलते हैं तो मान लीजिए एक्स की तरफ आप एक्स चले और वाई की तरफ वाई चले तो आप जो बताएंगे जो दूरी बताएंगे वो कोर के हिसाब से बताएंगे यह हमारी कोर है तो इनके हिसाब से बताएंगे कि X कोर से आप कितनी दूरी पर है Y कोर से कितनी दूरी है या उसका इन्रदेशायंक बताना हो तो X का महम Y बता सकते हैं देखिए जैसा कि आप यहाँ समझ सकते हैं, इस चगे पर मैं आपके लिए का इमेज लेकर आया हूँ, देखे यहाँ आप क्या चल रहा है, यह उपर के तरफ कितना जा रहे हैं, वाई जा रहे हैं, जहाँ एक्स और वाई मिलेंगे, वही लैम्प की पोजिशन होगी, तो उ दूसरी कोर हो गई, कि इस कोर से कितना दूरी पर होगा, वो X अक्ष की दूरी पर होगी, ये मेज की चारो कोर हो गई, ये चीज यहां पर बताई गई है, तो यही मालिया की मेज का एक समतल है, और उस पर रखावा टेवे लायम समतल मेस्तिते की बिंदू की तरह है, तो X, Y की तरह ये चीज़े मिल जाएंगी जो आपके स्थितियां इस प्रकार होंगी तो ये आपके समझ में यहाँ पर आ गया होगा अब देखते हैं कोशन नमबर जो टू है आपका उसके बारे में यहाँ पर हम पढ़ते हैं कोशन नमबर जो टू है वो कह रहा है कि एक सडक योजना है एक सडक की योजना है और खांकि एक नगर में दो मुख्य सडके हैं जो नगर के केंदर पर मिलती हैं ये दो सडके उत्तर दक्ष्ण की दिसा और पूर्व पक्षिम की दिसा में है नगर की अन्य सभी सड़के इन मुख्य सड़कों के समांतर परस पर 200 मीटर की दूरी पर है तो इनके कहने का मतलब है जो मुख्य हमारी सड़क होगी जो मुख्य सड़क है वो हम मालने कि ये सड़क हमारी मुख्य होगी तो ये मुख्य सड़क उत्तर और दस्चिन हो गई इसको कह दीजिए आप ये उत्तर की तरफ हो गई और इधर ये दक्षिल की तरफ हो गई और एक पूरव और पक्षिम हो गई ये चीज आपकी माल लीजिए ये दो मुख्य सड़के आपकी हो जाती है थोड़ी देर के लिए हमने मान लिया आप उसने देखे क्या कहा यहाँ पर कि प्रतेइक दिसा में तोमेटर की दूरी पर प्रतेइक दिसा में लगबग 5 सड़के हैं लगबग 5 सड़के हैं टोटल और उनकी जो बीच की दूरी है one centimeter equal to twenty meter क्या पैमाने पर ये ना पी गई है तो हम मान लेते हैं कि किस प्रकार से हैं तो देखिए यहां हमें चक करना है कि जो सड़के होंगी वो total पांच करनी हैं तो यहां पर देखिए इस सगे पर अगर हम माने पांच हैं तो एक पैमाना नगर मॉडल का हम बना लेते हैं तो यहां कुछ सड़के कुछ इस तरीके से आपको नज़राएंगी यहां पर यानि तीन एक हो जाएगा इधर की तरफ आप दो इधर बना लीजिए ऐसे सब दो-दो-सो मीटर के बराबर होंगा एक होगा यह दो होगा और यह आपकी कौछ से होई जाएगी यह तो मुख्य सड़क होगई यह तीसरी सड़क होगई यह चोती सड़क होगई और यह पांची सलक हो गई इसी प्रकार आप देख सकते हैं अगर आप दूसी तरफ यहां आप बना दीजे तो एक यह हो गई सलक, एक यह सलक हो गई इसी तरीके से तीन सलक आप उपर बना सकते हैं यह हो गई तो यहां भी आप लिख दीजे एक सड़की ये हो गई, दो ये हो गई, तीन ये हो गई, चार हो गई, और ये पांच हो गई इस तरीके से आप पांच सड़के बना सकते हैं तो जब आप कोश्चन नीचे की तरफ देखेंगे, तो देखें, यहां जो आपको बताएगा कोश्चन नीचे, जो पूछा जा रहा है आपसे, कि इसी परंपरा से उत्तर दक्षिनों सभी स्ट्रीट बनेंगी, तो इसे, तब इसे क्रॉस स्ट्रीट दो कामा पांच, क्रॉस पांच हो गया, तो इस तरीके से स्ट्रीट की हम बात करेंगे, वो दो कामा पांच की बात यहां हो गई, इसी तरीके से अगली वाली बात करते हैं, इन्होंने कहा कि यह दो कामा यहां पर हम पांच की बात कर लेंगे, यह नहीं दो कामा यह पांच हो गया, इसी तरीके से अगर अगले बात करते हैं, कितनी क्रॉस स्ट्रीट को हम 4 कामा 3 माना जा सकता है, 4 कामा 3 को माना जा सकता, तो देखें, 4 कामा 3 का मतलब है, कि आप 4 ले लीजे इधर से, तो 4 आपने यहां ले लिया, जो है, हमारा 3 कामा अगला जो बन रहा है, वो 4 कामा 3 बनेगा, तो 4 कामा 3 का मतलब क्या है, कि यह 4 हो गया और यह कामा 3 हो गया, तो इस वाले बिंदु को हम क्या कहेंगे, 4 कामा 3 कह देएगे, इसी तरीके से, आप देख सकते हैं, अगला वाला जो इस ने 2nd point पुछा है, कि कितनी स्ट्रीटों को 3 कामा 4 माना जा सकता है, तो 3 कामा 4 का मतलब 3 वाले पर आईएगा, और कामा 4 हो जाएगा, यानि 3 कामा 4 के बारे में हम यहाँ पर कह सकते हैं, तो यह हमारी points हो जाएगी, तो यह model जो स्ट्रीट का है, वो 4 कामा 3 और cross 3 कामा 4, अदुतिये, यानि यूनीक और अलग-अलग ही होंगे, एक जैसे नहीं होंगे, यानि यह statement अलग होगा और यह अलग होगा, इसी तरीके से हम इनको देख सकते हैं, अब देखी यही statement यहाँ पर पूछा गया है, अगर एक बार हम आपको और समझाने की कोसिस करें, तो आप देख लेजी, यहाँ पर जैसे यह मारी मुख्य सलक हो गई, एक और यह मुख्य सलक हो गई, जो पूरब पक्षिम के लिए होगे, यह north and south हो गई, यह east and, यह हमारा क्या हो गया, यहाँ पर देखिए, यह east and west हो गया, यह चीज हो गई यहाँ पर, अब आप यहाँ पर देखेंगे, कि जो अगली सलके हमारी बनती हैं मुख्य सलक से, तो हम तीन इधर की तरफ ले ले रहे हैं, और दो इधर की तरफ हम ले ले रहे हैं, अब देखिए, यह चीज हमारी हो गई, अब इसके बाद जो हम बात करते हैं यहाँ पर, तो उनके बारे में देखिए, आप यहाँ जो अलग बात चीत होगी, यहाँ पर समझे इस चीज को, तो यहाँ जो हमारे पास बना है स्टेट्मेंट, एक बार टेकनिकल प्रॉब्लम हुई, तो देखिए, आप को हम समझाते हैं, यहाँ पर एक हमने मुक्च धारा यह ले ली, और एक मुक्च सड़ा क हमने यह ले ली, यह हमारा नौर्थ, और यह हमारा साउथ, यह हमारा वेस्ट और यह हमारा इस्ट होगे है, अब समझ लिए, अब उसके बाद आप देखिए यहाँ पर, जो समझने वाली बात है यहाँ पर, यहाँ समझने वाली बात में देखिए, क्या होगा यहाँ पर, कि इस साइड में हमने तीन मुख्य सड़के दो-दो सो मीटर की दूरी पर बना दी इसी तरीके से इस साइड में हमने दो सड़के पांस सड़के उन्होंने बताई थी तो हमने इस तरीके से हमने बना दिया अब एक हमने मान लिया और यहां पर आप क्या कर सकते हैं, और दो सड़के आप बना दीजिए, जो दूसी तरफ होंगी, तो हमने देखा कि दो सड़के हम इधर बना लें, और तीन सड़के इधर की तरफ बना लें, यह सब दो 200 मिटर की दूरी पर हो गए, इनके नाम करार कर देते हैं, यह एक हो ग देखोगे, तो यहां जो आपको मिलेगा, इसकी तरफ तो यह आपको एक मिलेगा, यह दो मिलेगा, यह तीन, यह चार और यह पाँच, जब आप दो कामा तीन की बात करोगे, तो यह दो हो जाएगा, यह दो कामा पाँच मिल जाएगा, इसी तरीके से जब आप तीन कामा चार की बात करोगे तो तीन कामा चार की बात जो होगी वो यह होगी यहां तीन कामा चार मिल जाएगा एक आप चार कामा तीन की बात करें तो चार उपर से आया और तीन नीचे चार कामा तीन की बात हम यहां कर सकते हैं तो इस model से ये चीज आपकी relate हो सकती और ये आपका answer यहाँ पर हो सकता है तो इस प्रकार ये जो exercise हमारी थी एक छोटी सी exercise थी इसे हम यहाँ पर solve कर लेते हैं और आपकी समझ में आगे होगा कितनी street, cross streetों को 4 कामा 3 माना जा सकता है तो आप यहाँ लिख सकते है model से spust है यहाँ पर आप एक line लिख सकते है कि model से देखिए यहाँ लिख दीजी इसी जगे पर हम लिख देते हैं यहाँ लिख दीजी model से spust है की cross street चार कामा तीन और तीन कामा चार आद दीए आद दीए हैं और अद दीए और अलग अलग हैं और अलग अलग हैं यह चीज यहाँ पर निकल कर सामने आ जाती हैं आप मिलते हैं हम अगले exercise में अगले वीडियो में अगले सवालों के साथ अब हम पढ़ेंगे अगले exercise में 3.2 exercise को यह exercise थी जो हमारी थी प्रस्णावली वह 3.1 थी इसकसाथ में बिदा लिएते हैं